हेलो एवरीवन, आप देख सकते हो हम Tally ERP 9 को स्टार्ट कर रखे हैं और आज की इस क्लास में हम आपको सिखाएंगे Payroll सिस्टम के बारे में। Payroll सिस्टम का उपयोग किसी भी कंपनी या संस्था में काम करने वाले व्यक्ति की Salary को निकालने के लिए उपयोग किया जाता है। सो आइए देखते हैं कि Payroll सिस्टम को कैसे हम लोग उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने Tally ERP 9 में एक कंपनी को क्रिएट करना होता है। कंपनी को क्रिएट करने के लिए इस क्रिएट कंपनी वाले ऑप्शन पे जाके एंटर बटन को प्रेस करना होता है और जैसे ही आप एंटर बटन को प्रेस करोगे तो आपको कंपनी बनाने के लिए इस तरह का फॉर्म ओपन हो जाता है। आपको यहाँ पे कंपनी का नाम डिफाइन करना है, जैसे मैंने यहाँ पे कंपनी एक्स वाई रख दिया। एंटर बटन को प्रेस करूँगा, यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा कंट्री, जैसे कि जिस कंट्री से आप बिलोंग करते होंगे उस कंट्री को सेलेक्ट करोगे आप यहाँ पे। तो मैंने इस तरीके से सेलेक्ट कर लिया और बाकी सब जो भी डिटेल आपको पता होगा वो सब पुट करके एंटर बटन को प्रेस करके यहाँ पे आप इसे एक्सेप्ट कर दोगे यहाँ पे। तो इस तरीके से आपकी कंपनी यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी। आपने कंपनी को क्रिएट कर लिया है तो दूसरा काम आपके पास है यहाँ पे कि आपको यहाँ पे Payroll सिस्टम को ऑन करना होता है। Payroll सिस्टम को ऑन करने के लिए आप अपने कीबोर्ड में एफ इलेवन बटन को दबाएं या फिर यहाँ पे फीचर वाले इस ऑप्शन पे जाके क्लिक कर दें। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो इस तरह का आपको एक इंटरफेस सामने आपके दिखाई देगा। आपको अकाउंटिंग फीचर पे जाके एंटर बटन को प्रेस करना होता है। जैसे ही आप प्रेस करोगे तो आप इसमें मेंटेन Payroll वाले ऑप्शन पे जाना है। एंटर बटन को प्रेस करो आप यहाँ पे और जहाँ पे नो लिखा गया है वहाँ पे वाई प्रेस करके एंटर बटन को प्रेस करके यहाँ पे एंटर बटन को प्रेस कर दीजिएगा और लास्ट में जाके इसे एक्सेप्ट कर दीजिएगा। ओके, जैसे ही आप एक्सेप्ट करोगे तो आपका Payroll सिस्टम ऑन हो चुका होगा। अब आपको ई एस सी बटन यानी कि एस्केप बटन को प्रेस करके बाहर आ जाना है और प्रेस करके जब बाहर आओगे तो आप देखोगे अकाउंट इन्फो के ठीक नीचे Payroll इन्फो करके का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अब Payroll इन्फो पे ही आपको जाना है और एंटर बटन को प्रेस करना है। इसमें सबसे पहले एम्प्लॉय का ग्रुप बनाएंगे, फिर एम्प्लॉय का नाम बनाएंगे। तो एंटर बटन को आप प्रेस कर लो, इस पर क्रिएट ये ग्रुप पे क्लिक करके यहाँ पे एक ग्रुप बना लीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे कंप्यूटर नाम ही यहाँ पे डाल दिया, कंप्यूटर से रिलेटेड वर्क कर रहा हूँ यहाँ पे, तो मैंने एक इसका ग्रुप कंप्यूटर के नाम से ही क्या किया, बना दिया। ओके, जस्ट मैंने एंटर बटन को प्रेस किया और जस्ट एंटर बटन को प्रेस करके एक्सेप्ट कर दूंगा। तो इस तरीके से आपका एक ग्रुप यहाँ पे बन चुका होगा। अब बैक हो जाओ आप सीधे से और ठीक इसके नीचे एम्प्लॉय दिया होगा, तो किसी एक एम्प्लॉय का नाम राइट कर सकते हो या फिर जितने भी एम्प्लॉय काम करते हो उनका नाम यहाँ पे राइट कर सकते हो। तो मैं क्रिएट करके सिंगल एक एम्प्लॉय का नाम लिख देता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने ए नाम यहाँ पे डाल दिया, आप देख सकते हो। एंटर बटन को प्रेस करूँगा, यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे आपको अपना जो भी आपका ग्रुप है वो सेलेक्ट कर लेना है, एंटर बटन को प्रेस करना है, प्रेस करके एंटर बटन को प्रेस करके एक्सेप्ट कर देना है ऐसे। ठीक है, अभी तो मैंने यहाँ पे इसे एक्सेप्ट कर दिया है। अब आपने दो काम कर दिया इसमें, एक तो आपने किया है एम्प्लॉय का ग्रुप बनाना और एम्प्लॉय ठीक है, दो बनाया आपने। अब इसके बाद आपको अटेंडेंस पे जाना है सीधे से, ठीक है। अटेंडेंस पे आओ, एंटर बटन को प्रेस करो, क्रिएट वाले बटन पे सेलेक्ट करके प्रेस करो और इसमें अटेंडेंस में जब भी कोई व्यक्ति काम करता है तो या तो वो एब्सेंट होता है या तो प्रेजेंट होता है, तो मोस्टली प्रेजेंट होता है, बाकी क्या होता है एब्सेंट होता है। तो दो हम लोग इसमें बनाएंगे, एक पहले प्रेजेंट का बना लेते हैं, यहाँ पे प्राइमरी रखोगे और देखोगे कि यहाँ पे कुछ ऑप्शंस देगा, तो इसमें आपको सेलेक्ट करना है अटेंडेंस और leave with pay. Okay, just enter button को प्रेस करके एक्सेप्ट कर देना है। दूसरा बनाएंगे एब्सेंट का, तो एब्सेंट ऐसे राइट किया मैंने यहाँ पे, एंटर बटन को प्रेस किया। इसके बाद एंटर बटन को प्रेस करने के बाद इसमें सेलेक्ट करना है लीव विदाउट पे, ठीक है। जस्ट एंटर बटन को प्रेस करके एंटर बटन को प्रेस कर देना है। इतना करने के बाद ई एस सी बटन को प्रेस करो और फिर बैक हो जाओ। तो अभी तक आपने तीन काम कर लिया है, एम्प्लॉय का ग्रुप, एम्प्लॉय और अटेंडेंस तैयार कर लिया है। अगला काम है यहाँ पे पे हेड का। पे हेड पे जाओगे, ऐसे पे हेड पे जाने के बाद एंटर बटन को प्रेस करो, क्रिएट पे क्लिक कर दो। पे हेड में क्या बनाते हैं उसको थोड़ा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो मैंने उसका नाम यहाँ पे रखा है, यहाँ पे एम्प्लॉय का नाम है ये, ये उसकी बेसिक सैलरी कितना है, बारह हज़ार रुपये महीने पाता है। उसका डी डी ए करता है, यानी कि डियरनेस अलाउंसेस पाँच परसेंट करता है, टी ए उसका दस परसेंट मिलता है, HRA उसका पाँच परसेंट और पी एफ उसका पंद्रह परसेंट करता है, ठीक है। और उस व्यक्ति ने अटेंडेंस के रूप में बीस दिन काम किया था, प्रेजेंट था, और दस दिन वो क्या था, एब्सेंट था, काम करने नहीं गया था। तो ये सारी डिटेल मुझे अभी Tally में क्या करना है, इसे पुट करना है। कैसे करेंगे ये देखो आप यहाँ पे। तो सबसे पहले तो उसकी बेसिक सैलरी थी, तो बेसिक सैलरी आप ऐसे राइट करोगे, बेसिक यहाँ पे लिखोगे और सैलरी बेसिक राइट करने के बाद जो बेसिक सैलरी होती है ये अर्निंग फॉर एम्प्लॉय होता है, इसलिए अर्निंग फॉर एम्प्लॉय को सेलेक्ट करके यहाँ पे फिक्स रखेंगे। यहाँ पे देखो आप थोड़ा सा इसमें आपको इनडायरेक्ट एक्सपेंस सेलेक्ट करना है, एंटर बटन को प्रेस करोगे, फिर एंटर बटन को प्रेस करोगे, इसमें ऑप्शन आपको देगा, यहाँ पे आपको ऑन अटेंडेंस सेलेक्ट करना है, एंटर बटन को प्रेस करो, प्रेजेंट एंटर और मंथ सेलेक्ट करने के बाद ठीक है, यहाँ पे यूजर डिफाइन सेलेक्ट करोगे। एक मंथ काम करेगा तो कितना दिन होगा, तीस दिन होगा, तो यहाँ पे आप कितना डालोगे, तीस डेज। एंटर बटन को प्रेस करो। इसके बाद आपने यहाँ पे बेसिक सैलरी क्रिएट कर दिया। इसके बाद बेसिक सैलरी से आपका क्या लगेगा, आप डी ए लगेगा, तो डी ए राइट करोगे ऐसे डी और ये राइट कर दोगे यहाँ पे ऐसे, और एंटर बटन को प्रेस करोगे, ये भी अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज होता है। एंटर बटन को प्रेस करेंगे, यहाँ पे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, एंटर बटन को प्रेस करो, यहाँ पे as a compute value select करना है, देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है अभी, और जस्ट एंटर बटन को प्रेस करना है और नॉट अप्लीकेबल, यहाँ पे ऑन स्पेसिफिक फार्मूला सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे बेसिक सैलरी, ठीक है। फिर इसके बाद आपको एंटर बटन को प्रेस करना है, यहाँ पे जाओगे तो डीए कितना कटाना है, कै परसेंट कटना था इसमें से, पाँच परसेंट, तो यहाँ पे कितना डालोगे, फाइव परसेंट यहाँ पे पुट कर दोगे, बस फाइव डालोगे परसेंटेज ऑटोमेटिक ले लेगा आपका, फाइव डाल दोगे आप यहाँ पे, एंटर बटन को प्रेस करोगे और जस्ट एक्सेप्ट कर दोगे ऐसे ही, तो ये डीए हो गया। इसके बाद यहाँ पे टीए डाल दीजिए इसका, तो टीए में जाएंगे, ये भी अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज होता है, एंटर बटन को प्रेस, यहाँ पे indirect expenses, then enter button पर को प्रेस करोगे, इसके बाद कंप्यूटेड वैल्यू सेलेक्ट, नॉट अप्लीकेबल, यहाँ पे अनस्पेसिफिक फार्मूला, एंटर बटन को प्रेस करेंगे, बेसिक सैलरी को ऐड करेंगे यहाँ पे ऐड, इसके बाद डीए को करेंगे ऐड, ठीक है। इसके बाद end of list, enter button को प्रेस करेंगे, यहाँ पे परसेंटेज कितना इसका कटना है, तो इसका परसेंटेज यहाँ पे देखते हैं कि टीए का कितना है, तो टीए का यहाँ पे दे रखा है आपका टेन परसेंट, तो यहाँ पे लिखूंगा मैं टेन परसेंट, एंटर बटन को प्रेस करूँगा और एंटर बटन को प्रेस कर दूंगा। ओके, टी ए डी ए बन गया। इसके बाद एच आर ए का बना लीजिए, एच आर ए यानी कि home rent allowance, enter button को प्रेस करो, ये भी अर्निंग फॉर एम्प्लॉयज होता है, इसलिए एंटर बटन को प्रेस करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंस को सेलेक्ट करेंगे, एंटर बटन को प्रेस करेंगे, as a computed value select करके नॉट अप्लीकेबल, यहाँ पे अनस्पेसिफिक फार्मूला, एंटर बटन को प्रेस करेंगे, बेसिक सैलरी ऐड करेंगे, ऐड पे हेड, ओके, इसके बाद डी ए ऐड करेंगे इस यहाँ पे, इसके बाद टी ए ऐड करेंगे, ओके, और इसके बाद end of list, enter button को प्रेस करेंगे, देन परसेंटेज यहाँ पे डालेंगे। तो अभी कितना परसेंटेज है इसका बताइए, तो एच आर ए का पाँच परसेंट निकालना है, तो फाइव परसेंट यहाँ पे एंटर कर दोगे आप। यहाँ पे एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे जस्ट एंटर बटन को प्रेस करना है, प्रेस करो और एक्सेप्ट कर दीजिए। ओके, इतना काम हो चुका है। अब आपको इसका निकालना है पी एफ। पी एफ मतलब यहाँ पे आपका प्रोविडेंट फंड होता है, ठीक है, जो कि सैलरी से एम्प्लॉय के कटता है, ठीक है, बाद में वो पैसे आपको वापस मिल जाते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे राइट करना है पी एफ, एंटर बटन को प्रेस करेंगे और पी एफ जो होता है ना वो सैलरी से कटता है, इसलिए यहाँ पे डिटेक्शन फ्रॉम एम्प्लॉयज हो जाएगा और जस्ट एंटर बटन को प्रेस कर लेंगे और यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, इनडायरेक्ट इनकम को सेलेक्ट करिएगा, एंटर बटन को प्रेस करो, as computed value, enter button को प्रेस करो, नॉट अप्लीकेबल, यहाँ पे on specific formula, then enter, basic salary को ऐड करेंगे यहाँ पे, ओके, ऐसे। इसके बाद डीए था तो डीए को ऐड कर लेंगे यहाँ पे। इसके बाद क्या है आपका टीए है, इस, इसको ऐड कर लीजिए, ओके। इसके बाद एचआरए है, इसको ऐड कर लीजिए। इसके बाद एंटर बटन को प्रेस करेंगे और एंटर बटन को प्रेस करके यहाँ पे अब आप देख लो कि कितना परसेंटेज आपका जो है पीएफ कटा है। तो पीएफ कटा है कितने परसेंटेज, पंद्रह परसेंट। तो यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट यहाँ पे राइट कर दोगे, एंटर बटन को प्रेस कर दोगे और प्रेस करके एक्सेप्ट कर दोगे। तो ये तो हो गया आपका सारा कुछ जो भी डेटा आपको यहाँ पे पुट करना था, यानी कि पे हेड में जो डाटा पुट करना था। ओके, अब आपको सैलरी डिटेल में जाना है। यहाँ पे सैलरी डिटेल पे जाके एंटर बटन को प्रेस करना है। इसके बाद यहाँ पे डिफाइन पे क्लिक करना है, यहाँ पे सेलेक्ट करना है जिस व्यक्ति का आप क्या निकाल रहे हो, वेतन निकाल रहे हो, यानी कि सैलरी निकाल रहे हो, ठीक है। तो नीचे नाम दिया गया है, इसको सेलेक्ट कर लोगे आप। यहाँ पे का एक डेट डालोगे यहाँ पे, तो एक यहाँ पे मैंने पुट किया तो ऑटोमेटिक एक डेट ले लेगा। अब पूछ रहा है कि इसकी बेसिक सैलरी क्या है, तो बेसिक सैलरी को सेलेक्ट करो। मान लीजिए कि बेसिक सैलरी कितना मैंने बताया था बाहर यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड, यानी कि बारह हज़ार रुपये। तो बारह हज़ार रुपये यहाँ पे क्या किया, डाल दिया। एंटर बटन को प्रेस करूँगा, इसका डीए कटेगा, इसका टीए कटेगा, इसका एचआरए कटेगा, इसका पीएफ कटेगा।
देन एंटर बटन को प्रेस करेंगे और देन एंटर बटन को प्रेस करके एक्सेप्ट कर देंगे। यहाँ पे हो गया, ओके। इतना करने के बाद आपको ई एस सी बटन को प्रेस करके बाहर आना है। अब सारा कुछ आपने काम कर लिया यहाँ पे। यहाँ पे अब आपको सीधे से एक बार और इसके बटन को प्रेस करना है और आपको यहाँ पे मेन जो है विंडोज पे आ जाना है और इसमें आप जाओगे Payroll वाउचर पे। Payroll वाउचर पे जाने के बाद यहाँ पे एंटर बटन को प्रेस करेंगे। जैसे ही आप प्रेस करोगे एंटर बटन को तो आप देखोगे कि Payroll का यहाँ पे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल चुका है और इधर साइड में कैश आ गया है। के बाद आपको यहाँ पे अटेंडेंस पे क्लिक करना है। जस्ट अटेंडेंस पे क्लिक करके अटेंडेंस पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे नाम आ जाएगा एम्प्लॉय का, सेलेक्ट कर लीजिएगा, एंटर बटन को प्रेस कर दीजिएगा और सबसे पहले इसमें प्रेजेंट को सेलेक्ट करिएगा कि कितना दिन वो प्रेजेंट है यहाँ पे। तो प्रेजेंट वाले ऑप्शन को आप ऐसे सेलेक्ट करके एंटर बटन को प्रेस करोगे तो कितना दिन प्रेजेंट था वो ट्वेंटी डेज यानी कि बीस दिन काम किया था महीने में, तो सेलेक्ट हो जाएगा। फिर अगली बार फिर से इसका नाम सेलेक्ट करिएगा और इस बार एब्सेंट डेट को सेलेक्ट करिएगा कि कितने दिनों एब्सेंट है। एंटर बटन को प्रेस करोगे तो ये वह जो है टेन डेज वर्क नहीं किया था। सारा कुछ आपने यहाँ पे एंटर कर दिया है। जस्ट एंटर बटन को प्रेस करके इसे आप एक्सेप्ट कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक्सेप्ट हो जाएगा। अब इसके बाद एक्सेप्ट होने के बाद डायरेक्टली आपको यहाँ पे Payroll वाले इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देख Payroll पे क्लिक करना है और Payroll पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मिलेगा आपको Payroll ऑटो फिल करके यहाँ पे एक ऑप्शन। जस्ट इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इसमें से आपको Salary को सेलेक्ट कर लेना है और एंटर बटन को प्रेस करेंगे और इस डेट को चेंज करके एंटर बटन को प्रेस करेंगे। यहाँ से उसके एम्प्लॉय का नाम सेलेक्ट कर लोगे, जो भी नाम था तो यही नाम था, सेलेक्ट कर लूँगा। और इसके बाद एम्प्लॉय नेम को सेलेक्ट करने के बाद कैश को सेलेक्ट करेंगे और एंटर बटन को प्रेस कर देंगे और जस्ट एंटर बटन को प्रेस कर दोगे। तो इतना काम करने के बाद आपका ये जो Salary है वो निकल चुका होगा। इसका आपको क्या करना है, यहाँ पे बैक हो जाना है। और बैक होने के बाद ध्यान दीजिए आप यहाँ पे जब आप मास्टर के ऊपर जाओगे तो ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसमें आपको डिस्प्ले पे जाना है, ठीक है। डिस्प्ले पे जाने के बाद एंटर बटन को आपको प्रेस करना है। जस्ट यहाँ पे जैसे एंटर बटन को प्रेस करोगे तो इसमें ठीक नीचे आपको मिल जाएगा, यहाँ पे देखोगे तो Payroll रिपोर्ट करके मिलेगा आपको। इस रिपोर्ट के ऊपर जाना है, Payroll रिपोर्ट के ऊपर एंटर बटन को प्रेस करना है और स्टेटमेंट ऑफ Payroll के ऊपर जाके एंटर बटन को प्रेस करेंगे और ठीक इसमें आपको ऑप्शन मिल जाएगा पे स्लिप का। पे स्लिप पे जाके एंटर बटन को प्रेस करोगे, single pay slip, just enter button को प्रेस करोगे, उस व्यक्ति का नाम सेलेक्ट करोगे और आप देखोगे कि यहाँ पे डिटेल आपको मिल चुका है, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा सा समझा देना चाहूँगा, देख सकते हो आप यहाँ पे अटेंडेंस का डिटेल दिया है, एब्सेंट है दस दिन, प्रेजेंट है ट्वेंटी डेज यहाँ पे। और देख लो अर्निंग यहाँ पे जो है और अमाउंट है यहाँ पे ग्रॉस Salary दे रखा है। तो इसकी टोटल Salary तो चौदह हज़ार पाँच सौ तिरपन रुपये बनती है एक महीने की, लेकिन इस व्यक्ति ने केवल बीस दिन वर्किंग किया था तो इसका बेसिक Salary जो बना यहाँ पे आठ हज़ार रुपये, इसमें से डी ए इसको मिला है चार सौ रुपये का, टी ए मिला है आठ सौ चालीस का और एच आर ए मिला है चार सौ बासठ रुपये का। ओके, तो यहाँ पे टोटल उसकी सैलरी कितनी बनती है, नौ हज़ार सात सौ दो रुपये की। लेकिन आप इधर देखोगे तो इसमें डिडक्शन भी, यानी कि पीएफ भी कट गया इसमें से नौ हज़ार में से। तो नौ हज़ार में से पीएफ जो कटा है दो हज़ार छः सौ पचपन रुपये तीस पैसा पीएफ कट गया है। तो ये सब माइनस करने के बाद उसके हाथ में जो मेन पैसा यानी कि जो मुख्य सैलरी उसको मिली वो सात हज़ार छियालीस रुपये सत्तर पैसे ही उसको क्या हुआ, बीस दिन का काम करने का उसको सैलरी मिल पाई। ठीक है, और ये उसकी वो सैलरी दिखा रहा है कि अगर मान लीजिए कि अगर उसने तीस दिन वर्किंग किया होता तो टोटल उसकी सैलरी दस हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये आपको उसको महीने का मिल गया होता, लेकिन तीन हज़ार नौ सौ बयासी रुपये कटता। बट उसने क्या किया, यहाँ पे केवल ट्वेंटी डे वर्क किया था, इसलिए उसकी सैलरी सात हज़ार छियालीस रुपये सत्तर पैसे ही क्या हुआ उसको मिला। अगर सपोज that आप इसको प्रिंट करना चाहते हो तो आप प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा और एस पे क्लिक कर दीजिएगा ऐसे। ओके, जब आप पीडीएफ बना दोगे तो कुछ इस तरह से देखो, एक्स वाई कंपनी का नाम था, यहाँ पे उस व्यक्ति का नाम नीचे राइट किया गया है, यहाँ पे देख सकते हो उसका एम्प्लॉय आईडी सारा डिटेल होगा, उसका अटेंडेंस डिटेल है कि एब्सेंट है दस दिन, प्रेजेंट है ट्वेंटी डे, और कितनी उसको सैलरी मिली यहाँ पे सात हज़ार रुपये, यहाँ पे देख सकते हो सात हज़ार छियालीस रुपये। और ये सारा डिटेल दिया कि क्या क्या काम किया, कितनी सैलरी है, वो पूरा का पूरा स्लिप आप प्रिंट कर सकते हो। सो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video, see in the next video.